आइए दोस्तों, आप सभी के एक बार पुनः स्वागत है success class 22 में। आज हम लोग Time and Work का पांचवा क्लास करेंगे और इस क्लास में कार्य क्षमता यानी इफिशियंसी पर जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसे सोल्व करने के लिए सीखेंगे। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं और क्वेश्चन को समझते हैं। आपके सामने दोस्तों पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है, एक किसी कार्य को बारह दिनों में पूरा कर सकता है, ए की तुलना में बी साठ परसेंट अधिक कार्य कुशल है, उसी कार्य को पूरा करने में बी कितना दिन लेगा। क्वेश्चन करा है दोस्तों, ए किसी कार्य को कितना दिन में कर सकता है, बारह दिन में कर सकता है। आगे क्वेश्चन करा है, ए की तुलना में बी साठ परसेंट अधिक कार्य कुशल है। अगर ए रोज एक सौ काम करता है तो बी रोज कितना काम करेगा, एक सौ साठ काम करेगा, क्योंकि क्वेश्चन का ए की तुलना में बी क्या है, साठ परसेंट अधिक कार्य कुशल है। यहाँ पर दोस्तों आपको अनुपात लगा देना है, ठीक है। ये जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच दूना दस, ये हो जाएगा आठ दूना सोलह, मतलब फाइव इस टू एट के अनुपात में आ गया काम करने का क्षमता किसका, ए और बी का। अगर ए रोज पाँच काम करेगा तो बी कितना काम करेगा, रोज आठ काम करेगा। यही हुआ कहने का अर्थ कार्य क्षमता का। यहाँ पर दोस्तों इफिशियंसी यानी कार्य क्षमता लगा दीजिए, ठीक है। आगे क्वेश्चन कर रहा है, उसी कार्य को पूरा करने में बी कितना दिन लेगा, मतलब जिस काम को ए करता है बारह दिन में, आपको बताना है बी कितना दिन में करेगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ए रोज कितना काम करता है, पाँच काम करता है, मतलब ए रोज पाँच काम कर सकता है, ठीक है। या बारह दिन में इस काम को ख़त्म कर देता है, तो आप कह सकते हैं कुल काम हमारे पास कितना, इतना हो गया कुल काम। रोज पाँच काम करता है और बारह दिन में ख़त्म कर देता है, तो हम कह सकते हैं कुल काम हमारे पास कितना, इतना है, ठीक है। अब बताना है आपको बी उसी काम को कितना दिन में पूरा करेगा। तो टोटल काम हमें पता चल गया, हम कह सकते हैं कुल काम हमारे पास कितना, इतना है, ठीक है। आपको बताना है यही काम अब बी कितना दिन में करेगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, बी रोज कितना काम करता है, आठ काम करता है और कुल काम पता है। अगर हम लोग कुल काम में एक दिन के काम से डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा टोटल दिन कितना दिन लगेगा काम करने में, किसको, बी को। आठ से इसे डिवाइड कीजिएगा तो आपका हो जाएगा चार दूना आठ, ये हो जाएगा चार तिया बारह, यानी पाँच तिया पंद्रह बटा हो जाएगा टू। पंद्रह में दोस्तों टू से डिवाइड कीजिएगा तो आपका आ जाएगा सात दूना चौदह, मतलब सेवन सही वन बटा टू। हम कह सकते हैं सेवन सही वन बटा टू दिन में बी पूरा काम कर देगा। जिस काम को ए करता है बारह दिन में, उसी काम को अगर बी करेगा तो कितना दिन में करेगा, सेवन सही वन बटा टू दिन में कर देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, सेवन सही वन बटा टू दिन। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने दूसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है ए काम करने में बी से दो गुना कुशल है और बी काम करने में सी से दो गुना कुशल है। यदि ए और बी मिलकर एक साथ काम को चार दिन में पूरा करते हैं तो सी अकेला उसे कितना दिन में पूरा करेगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन करा है ए जो है ना बी से दो गुना कुशल है काम करने में और बी किससे दो गुना कुशल है, सी से दो गुना कुशल है। यहाँ पर दोस्तों इस टर्म को कैसे लिखेंगे इसे समझिए। क्वेश्चन करा है ए बी से दो गुना है और बी सी से दो गुना है। अगर हम लोग कहें कि ए रोज एक काम करता है तो बी रोज कितना काम करेगा, दो काम करेगा, क्योंकि बी सी से क्या है, दो गुना कुशल है। अगर बी रोज दो काम करता है तो ए कितना काम करेगा, चार काम करेगा, क्योंकि ए बी से क्या है, दो गुना कुशल है। यहाँ पर दोस्तों आपका अनुपात लगा देना है, ठीक है। यह हो गया इसकी कार्य क्षमता यानी इफिशियंसी का रेशियो। आपको बताना है सी अकेला उसे कितना दिन में करेगा। हम कह सकते हैं ए रोज कितना काम करता है, चार काम करता है, और बी रोज कितना काम करता है, दो काम करता है। मतलब ए और बी मिलकर एक दिन में कितना काम करता है, छः काम करता है। और यह दोस्तों एक साथ काम करने के बाद चार दिन में काम को खत्म कर देता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको चार से मल्टीप्लाई कर देना है, ये आपका हो जाएगा छः चौकी चौबीस।
मतलब ए और बी मिलकर रोज कितना काम करता है, छः काम करता है और इसे चार दिन में ख़त्म कर देता है। हम कह सकते हैं कुल काम कितना है, चौबीस है, ठीक है। इसी चौबीस काम को दोस्तों अब बताना है आपको सी कितना दिन में करेगा और यह चौबीस क्या आपका टोटल वर्क है। अब आपको बताना है सी अकेला उसे कितना दिन में करेगा। तो यहाँ पर देखिए सी रोज कितना काम करता है, एक काम करता है, मतलब सी की काम करने की क्षमता कितना है, रोज एक है और टोटल काम कितना है, चौबीस है। अगर सी रोज एक काम करता है और चौबीस काम आपको करवाना है तो इसे कितना दिन लगेगा, चौबीस दिन लगेगा। यहाँ पर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चौबीस दिन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने तीसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है ए की कार्य क्षमता बी से दोगुनी है, यदि दोनों मिलकर किसी कार्य को चौदह दिन में समाप्त करे तो ए अकेला उसे कितना दिन में समाप्त करेगा। क्वेश्चन करा है दोस्तों ए की कार्य क्षमता बी से क्या है, दोगुनी है। अगर बी रोज एक काम करता है तो ए रोज कितना काम करेगा, दो काम करेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना है एफिशिएंसी, ठीक है, और अनुपात लगा देना है। हम कह सकते हैं ए की कार्य करने की क्षमता रोज कितना है, दो है, और बी की कार्य करने की क्षमता रोज कितना है, एक है। आगे क्वेश्चन करा है यह दोनों मिलकर चौदह दिन में काम को समाप्त कर देता है। अगर दोस्तों यह दोनों मिलकर चौदह दिन में काम को समाप्त करता है तो यहाँ पर आप कह सकते हैं ए रोज दो काम करता है और बी रोज एक काम करता है, मतलब दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करता है, तीन काम करता है, और इसी तीन काम के हिसाब से चौदह दिन में काम को खत्म कर देता है। तो यहाँ पर दोस्तों तीन मल्टीप्लाई कर देना है चौदह, यह दोस्तों आपका आ गया कुल काम, क्योंकि ए और बी मिलकर रोज कितना काम करता है, तीन काम करता है, और यह दोस्तों चौदह दिन में खत्म कर देता है, तो आपका आ गया कुल काम, ठीक है। आगे क्वेश्चन करा है ए अकेला उसे कितना दिन में समाप्त करेगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ए रोज कितना काम करता है, दो काम करता है। आपको बताना है इस पूरा काम को ए कितना दिन में करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टू से डिवाइड कर देना है। कुल काम में अगर एक दिन के काम से डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा टोटल काम कितना दिन में होगा। यहाँ पर आपको पता है कुल काम और आपको यह भी पता है कि ए रोज कितना काम करता है, दो काम करता है। तो यहाँ पर दोस्तों दो से डिवाइड कर दिए, ये आपका हो जाएगा दो सत्ता चौदह यानी सेवन, सेवन को तीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका आ जाएगा सत्या इक्कीस। हम कह सकते हैं ए अकेला इस काम को कितना दिन में करेगा, इक्कीस दिन में करेगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर बी सही हो जाएगा, इक्कीस दिन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने दोस्तों चौथा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है ए की कार्य क्षमता बी से दोगुनी है, अतः किसी कार्य को पूरा करने में ए बी से दस दिन कम समय लेता है, दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेंगे। क्वेश्चन करा है दोस्तों ए की कार्य क्षमता क्या है, बी से दोगुनी है। अगर बी की कार्य करने की क्षमता रोज एक है तो ए का कितना है, रोज दो है। यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना एफिशिएंसी, ठीक है, यह क्या है, ए और बी की एफिशिएंसी मतलब कार्य करने की क्षमता है, कितना की, एक दिन की। आगे क्वेश्चन करा है दोस्तों अतः किसी कार्य को पूरा करने में ए बी से दस दिन कम समय लेता है। यहाँ पर दोस्तों समय का बात हुआ है तो यहाँ पर आपको समय भी निकालना होगा। जब भी दोस्तों आपको टाइम निकालना हो और इफिशिएंसी दिया रहे तो मैं आपको पहले क्लास में बताया था आपको एफिशिएंसी का उल्टा कर देना है तो आपको टाइम निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एफिशिएंसी है टू इस टू वन के अनुपात में, इसका अगर उल्टा कर देंगे वन इस टू टू के अनुपात में आ जाएगा आपका टाइम का रेशियो। आगे क्वेश्चन करा है किसी काम को पूरा करने में ए बी से दस दिन कम समय लेता है। ए दोस्तों दस दिन कम समय लेता है काम को पूरा करने में, किससे, बी से।
तो यहाँ पर दोस्तों अनुपात में देखिए ए बी से कितना कम समय ले रहा है, एक अनुपात कम समय ले रहा है, जबकि रियल में करा है कि किसी काम को पूरा करने में ए बी से दस दिन कम समय ले रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों अनुपात में ए कितना कम समय ले रहा है, एक अनुपात कम समय ले रहा है किसी काम को पूरा करने में, ठीक है, जबकि रियल में दस दिन कम समय ले रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना है दस, मतलब एक अनुपात का वैल्यू आप कह सकते हैं दस के बराबर होगा, क्योंकि दोनों क्या है कम का केस है तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं ए किसी काम को कितना दिन में करेगा, दस दिन में करेगा, क्योंकि एक अनुपात का वैल्यू दस है, और बी किसी काम को बीस दिन में करेगा, क्योंकि एक अनुपात का वैल्यू दस तो दो अनुपात का वैल्यू बीस, मतलब ए किसी काम को दस दिन में करता है और बी किसी काम को बीस दिन में करता है। आपको बताना है जब दोनों मिल जाएगा तो उस कार्य को कितना दिन में करेगा। तो हम लोग दोस्तों इसके लिए पहले क्लास में फार्मूला सीखे थे, ए मल्टीप्लाई बी बटा ए प्लस बी, ठीक है। जब दो व्यक्ति मिलकर किसी काम को करेगा तो यहाँ पर आपको करना है दस मल्टीप्लाई बीस बटा में करना है दस प्लस बीस तीस। ये दोस्तों जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा। दस को टू से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो हो जाएगा बीस, बट्टा में हो जाएगा थ्री, तीन से इसे डिवाइड कीजिएगा तो आपका आ जाएगा छत्री के अठारह दो बीस, अब बट्टा में हो जाएगा थ्री, मतलब छः सही दो बटा तीन दिन लगेगा जब ए और बी मिलकर इस काम को करेगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा, छः सही दो बटा तीन दिन जब ए और बी मिलकर करेगा तब। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है ज्योति एक कार्य का तीन बटा चार भाग बारह दिनों में कर सकती है, माला ज्योति से दो गुना कुशल है, तो माला उस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेगी। क्वेश्चन करा है ज्योति किसी काम का तीन बटा चार भाग बारह दिनों में करता है। यहाँ पर दोस्तों तीन बटा चार भाग कर लेता है कौन, ज्योति, कितना दिन में, बारह दिन में। जब दोस्तों भाग वाला काम आपको यह पता रहे कि कर लेता है तो यहाँ पर आपको बराबर करके लिखना है, ठीक है। जब कोई व्यक्ति भाग वाला काम कर लेता है तो आपको बराबर करके लिखना होता है, ठीक है। और जब भाग वाला काम आपको करवाना होता है तो यहाँ पर दोस्तों आपको मल्टीप्लाई करके लिखना होता है, तब दोस्तों हमें पता चल जाता है कुल काम कितना दिन में होता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं ज्योति पूरा काम कितना दिन में करेगा, ये आपका हो जाएगा बारह मल्टीप्लाई चार बट्टा में हो जाएगा थ्री, तीन चौके बारह यानी चार, चार को चार से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका आ जाएगा सोलह। वन दोस्तों हमेशा पूरा काम को दिखाएगा। आप कह सकते हैं ज्योति पूरा काम कितना दिन में करेगा, सोलह दिन में करेगा। यह सब दोस्तों बेसिक कॉन्सेप्ट है जो आप लोग पहले क्लास में सीख चुके हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हम कह सकते हैं ज्योति पूरा काम कितना दिन में करेगा, सोलह दिन में करेगा। आगे क्वेश्चन करा है माला जो है ज्योति से कितना है, दो गुना कार्य कुशल है। अगर दोस्तों ज्योति रोज एक काम करेगा तो माला कितना काम करेगा, रोज दो काम करेगा, क्योंकि माला ज्योति से क्या है, दो गुना कार्य कुशल है। ये हो गया माला और ज्योति की कार्य करने की क्षमता का रेशियो, ठीक है, टू इस टू वन के अनुपात में है माला और ज्योति की कार्य करने का क्षमता। हम कह सकते हैं अगर माला रोज दो काम करता है तो ज्योति रोज कितना काम करता है, एक काम करता है। आगे क्वेश्चन कर रहा है माला उसी काम को कितने दिनों में समाप्त करेगी। आपको बताना है माला कितने दिनों में समाप्त करेगी।
यहाँ पर हम कह सकते हैं माला और ज्योति की कार्य करने का आपको क्षमता पता है, तो आपको टाइम का रेशियो निकालना होगा। तो क्या करना है, इसे उल्टा कर देना है, तो आपका हो जाएगा वन इस टू टू के अनुपात में। और आपको दोस्तों यह पता है कि ज्योति कितना दिन में कर देता है पूरा काम, सोलह दिन में कर देता है, जबकि अनुपात में कितना है, दो है। मतलब पूरा काम करने में अनुपात में कितना लगता है, दो दिन लगता है, जबकि रियल में कितना दिन लगता है, सोलह दिन लगता है। मतलब अनुपात में किसी काम को ज्योति दो दिन में करता है, जबकि रियल में सोलह दिन में करता है, तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। यहाँ से हम कह सकते हैं एक अनुपात का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा दो अट्ठाईस सोलह यानी आठ। आपको बताना है माला उस कार्य को कितने दिनों में समाप्त करेगी। यहाँ पर हम लोग निकाले हैं एक अनुपात का वैल्यू कितना आया, एट आया। और आप देख रहे हैं माला किसी काम को कितना दिन में करता है, एक अनुपात में करता है, मतलब एक दिन में करता है। और एक अनुपात का वैल्यू पता है आपको कितना एट है, तो आप कह सकते हैं माला किसी काम को कितना दिन में करेगा, आठ दिन में करेगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका बी सही हो जाएगा, आठ दिन। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नहीं तो दोस्तों आप लोग इसे दूसरा तरीका से भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप कह सकते हैं कि ज्योति रोज कितना काम करता है, एक काम करता है, और टोटल काम कितना दिन में कर देता है, सोलह दिन में कर देता है। आप कह सकते हैं ज्योति रोज एक काम करता है और सोलह दिन में काम को ख़त्म कर देता है, तो ये आपका क्या हो गया, कुल काम हो गया। और इसी काम को आप कौन करेगा, माला करेगा। और माला रोज कितना काम करता है, दो काम करता है, और टोटल काम आपको पता चल गया क्योंकि ज्योति रोज एक काम करता है और सोलह दिन में कर देता है। तो ये दोस्तों आपका आ गया कुल काम, ठीक है। और आपको यह पता है कि माला रोज दो काम करता है, तो आपको बताना है माला कितना दिन में करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों माला रोज दो काम करता है, तो आपको टू से डिवाइड कर देना है, ये आपका हो जाएगा दो अट्ठाईस सोलह यानी एट। आपका दोस्तों यहाँ से भी आठ दिन हो जाएगा, ठीक है। या नहीं तो आप लोग ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। तो दोनों तरीका दोस्तों सही है, आपको जो बेटर लगे उससे समझ कर बना लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने छठा क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है ए एक कार्य को बीस दिनों में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य के लिए ए से बीस परसेंट अधिक समय लेता है, बी दो दिन तक अकेला कार्य करता है तथा उसके बाद कार्य समाप्त होने तक ए के साथ कार्य करता है, तो पूरा कार्य कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। क्वेश्चन करा है दोस्तों ए किसी कार्य को कितना दिन में कर सकता है, बीस दिन में कर सकता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन करा है बी किसी काम को करने में ए से बीस परसेंट अधिक समय लेता है। अगर हम कहें कि ए किसी काम को एक सौ दिन में करेगा तो बी कितना दिन में करेगा, एक सौ बीस दिन में करेगा, क्योंकि कोई काम क्या होता है अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। यहाँ पर दोस्तों अगर ए एक सौ दिन में करेगा तो बी कितना दिन में करेगा, एक सौ बीस दिन में करेगा, क्योंकि बीस परसेंट अधिक समय लेता है। ये दोस्तों आपका टाइम का हो गया अनुपात, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आपको अनुपात लगा देना है और ये दोस्तों जीरो से जीरो खत्म, ये हो जाएगा पाँच दूना दस, ये हो जाएगा छः दूना बारह। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं ए किसी काम को पाँच दिन में करता है तो बी कितना दिन में करता है, छः दिन में करता है। हम दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और देख रहे हैं क्वेश्चन में, ए किसी काम को दोस्तों कितना दिन में करता है, अनुपात में करता है पाँच दिन में, ठीक है। ए किसी काम को अनुपात में कितना दिन में कर देता है, पाँच दिन में कर देता है, जबकि रियल में कितना दिन में कर रहा है, बीस दिन में कर रहा है। ए पूरा काम करता है पाँच दिन में, ठीक है, अनुपात में करता है पाँच दिन में, जबकि रियल में करता है बीस दिन में, तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। यहाँ से दोस्तों एक अनुपात का वैल्यू आपका आ जाएगा पंचों के बीस यानी चार।
एक अनुपात का वैल्यू दोस्तों आपको निकल गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं ए किसी काम को कितना दिन में करेगा, अनुपात में करता है पाँच दिन में और एक अनुपात का वैल्यू है चार। ए किसी काम को करने में बीस दिन लेगा और बी किसी काम को कितना दिन में करेगा, बी दोस्तों करता है छः अनुपात में और एक अनुपात का वैल्यू आपको पता है चार है, तो आपका हो जाएगा छः चौके चौबीस, मतलब बी किसी काम को चौबीस दिन में करेगा और एक करेगा बीस दिन में। यहाँ पर दोस्तों हम लोग ए और बी के लिए कुछ काम मानेंगे जो यह करेगा। तो आप लोग दोस्तों सीखे हैं, जब भी दोस्तों कोई व्यक्ति का आपको समय पता हो कि ए करता है इतना दिन में और बी करता है इतना दिन में, आपको यह निकालना हो कि कुल काम कितना है, कि मतलब ए रोज कितना काम करता है और बी रोज कितना काम करता है। जब दोस्तों आपको ऐसा निकालना हो तो हम लोग सबसे पहले उसके लिए क्या करते हैं, कुल काम मानते हैं और कुल काम क्या होता है, उसका एलसीएम होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं बीस और चौबीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। मतलब कुल काम हमारे पास कितना है, एक सौ बीस है। इसी एक सौ बीस काम को ए करता है बीस दिन में, मतलब ए रोज कितना काम करता है, छः काम करता है। और इसी एक सौ बीस काम को बी करता है चौबीस दिन में, मतलब बी रोज कितना काम करता है, पाँच काम करता है। ए जब रोज छः काम करेगा तो एक सौ बीस काम को छः दिन में ख़त्म कर देगा और बी जब रोज पाँच काम करेगा तो एक सौ बीस काम को चौबीस दिन में ख़त्म कर देगा। मतलब ए और बी की कार्य करने की क्षमता आपको पता है, ठीक है। ए करता है रोज कितना काम, छः काम, और बी करता है रोज पाँच काम। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हम लोग क्वेश्चन को आसानी से बना सकते हैं। क्वेश्चन करा है बी दो दिन तक अकेला कार्य करता है। यहाँ पर दोस्तों टोटल काम आपको पता है कितना एक सौ बीस है और बी दो दिन तक अकेला करता है। बी रोज कितना काम करता है, पाँच काम करता है और दो दिन तक करता है अकेला। यहाँ पर आप कह सकते हैं बी ने कितना काम कर दिया, टोटल दस काम कर दिया। यहाँ पर दोस्तों एक सौ बीस काम टोटल है, ठीक है, जिसमें से दस काम किसने कर दिया, बी ने कर दिया दो दिन में। तो हम दोस्तों दस काम माइनस कर देंगे तो बचेगा कितना, ये आपका हो जाएगा एक सौ दस। अभी भी दोस्तों हमारे पास कितना काम बाकी है, एक सौ दस काम बाकी है। अब जो दोस्तों हमारे पास एक सौ दस काम बाकी है, इसे कौन करेगा, ए और बी करेगा। तो ए रोज कितना काम करता है, छः काम करता है और बी रोज पाँच काम करता है। अगर दोस्तों दोनों मिलकर करेगा तो एक दिन में कितना काम कर देगा, ग्यारह काम कर देगा और टोटल काम है एक सौ दस। मतलब वह कहने का दोस्तों अगर टोटल काम एक दिन के काम से डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कुल काम कितना दिन में होगा। ग्यारह से दोस्तों डिवाइड कीजिएगा तो आपका आ जाएगा ग्यारह दिन एक सौ दस, मतलब दस दिन में काम कर देगा कौन, ए और बी जब मिलकर करेगा तो। आपको क्वेश्चन करा है पूरा कार्य कितना दिन में होगा। तो हम लोग दोस्तों यहाँ पर क्या देख रहे हैं, ए और बी मिलकर सिर्फ क्या है कितना दिन में, दस दिन में। और दोस्तों आपको बताना है पूरा काम। तो दोस्तों इससे पहले बी भी क्या है, दो दिन, तो आपको दोस्तों बी का भी दो दिन ऐड करना है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं दस दिन कौन क्या है, ए और बी क्या है, और इससे पहले दो दिन क्या है कौन, बी। तो आपका दोस्तों टोटल हो जाएगा बारह दिन। मतलब हम कह सकते हैं पूरा काम समाप्त होने में कितना दिन लगेगा, बारह दिन लगेगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर आपका सी सही हो जाएगा, बारह दिन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने दोस्तों सातवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है ए की कार्यकुशलता बीस से तीस परसेंट कम है, यदि बी किसी काम को अट्ठाईस दिनों में समाप्त करे तो ए उसे कितना दिनों में समाप्त करेगा।
क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों ए की कार्य करने की क्षमता यानी कार्य कुशलता बी से क्या है, तीस परसेंट कम है। अगर दोस्तों बी किसी काम को एक सौ दिनों में करेगा तो ये कितना दिनों में करेगा, सत्तर दिनों में करेगा, क्योंकि दोस्तों क्या है, तीस परसेंट कम है। किसकी कार्यकुशलता, ए की, किस से, बी से। ये दोस्तों आपका आ गया इफिशियंसी मतलब कार्य करने की क्षमता, आपको यहाँ पर अनुपात लगा देना है, ठीक है। ये दोस्तों जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा, या आप कह सकते हैं सेवन इस टू टेन के अनुपात में आ गया ए और बी की कार्य करने की क्षमता। आगे क्वेश्चन कर है बी किसी काम को अट्ठाईस दिनों में समाप्त करे तो आपको बताना है ए उसे कितना दिन में करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर बी किसी काम को अट्ठाईस दिनों में करता है और एक दिन में कितना काम करता है बी, दस काम करता है, एक दिन में दस काम करता है और अट्ठाईस दिनों में कर देता है। हम कह सकते हैं कि यह हमारे पास क्या है, कुल काम है, ठीक है। अब दोस्तों आपको बताना है ए इसे कितना दिन में समाप्त करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ए रोज कितना काम करता है, सात काम करता है और आपको पता है कुल काम, ठीक है। तो कुल काम में अगर दोस्तों एक दिन के काम से डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा टोटल दिन कितना दिन लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेवन से डिवाइड कर देना है, ये आपका आ जाएगा सत चौके अट्ठाईस यानी चार, चार को दस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका आ जाएगा चार दिन चालीस, यानी हम कह सकते हैं ये पूरा काम कितना दिन में करेगा, चालीस दिन में करेगा। जिस काम को बी करता है अट्ठाईस दिन में, उसी काम को ए करेगा तो कितना दिन में करेगा, चालीस दिन में करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चालीस दिन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने दोस्तों आठवां क्वेश्चन है, इसे देखिए। क्वेश्चन करा है ए तथा बी की कार्य क्षमता का अनुपात थ्री टू फोर है। यदि ए किसी काम को करने में बी से आठ दिन अधिक समय ले तो ए अकेले उस काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। क्वेश्चन में दोस्तों आपको ए और बी की कार्य क्षमता का अनुपात पता है कितना है, थ्री इस टू फोर है, तो यहाँ पर लिखना है थ्री इस टू फोर। यह क्या है, एफिशिएंसी यानी कार्य क्षमता का अनुपात है, ठीक है। आगे क्वेश्चन करा है ए जो है ना किसी काम को करने में बी से आठ दिन अधिक समय लेता है, कौन, ए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टाइम का भी रेशियो निकालना होगा, ये आपका हो जाएगा दोस्तों एफिशिएंसी का रेशियो आपको पता है कितना है, थ्री इस टू फोर है। अगर दोस्तों टाइम का निकालना हो तो आपको उल्टा देना है, तो आपका हो जाएगा फोर इस टू थ्री। ये दोस्तों आपका आ गया टाइम का रेशियो किसका, ए और बी का। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं ए किसी काम को अगर चार दिन में करेगा तो बी कितना दिन में करेगा, तीन दिन में करेगा। लेकिन आपको क्वेश्चन क्या करा है, क्वेश्चन करा है ए किसी काम को करने में बी से आठ दिन अधिक समय लेता है। दोस्तों ए किसी काम को करने में बी से आठ दिन अधिक समय ले रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों अनुपात में देखिए ए किसी काम को करने में बी से कितना समय अधिक ले रहा है, एक अनुपात का अधिक समय ले रहा है, ठीक है। मतलब ए चार दिन में करता है तो बी तीन दिन में करता है, एक अनुपात अधिक समय ले रहा है, जबकि रियल में कितना करा है, करा आठ दिन अधिक समय ले रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं एक अनुपात का वैल्यू कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, क्योंकि दोनों क्या अधिक का केस है तो आपस में क्या होगा, बराबर होगा। एक अनुपात का वैल्यू आपको पता चल गया कितना होगा, एट होगा। क्वेश्चन करा ए अकेला उस काम को कितना दिनों में करेगा, तो यहाँ पर दोस्तों ए देखिए कितना दिनों में करता है, चार दिन में करता है, ठीक है। अनुपात में आपको पता है ए किसी काम को चार दिन में करता है और एक अनुपात का वैल्यू आपको पता है कितना एट होता है, तो यहाँ पर दोस्तों एट से मल्टीप्लाई कर देना है, ये आपका हो जाएगा आठ चौकी बत्तीस। मतलब हम कह सकते हैं ए किसी काम को कितना दिन में करेगा, बत्तीस दिन में करेगा। यहाँ पर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा बत्तीस दिन। जब ए अकेला उस काम को करेगा तो बत्तीस दिन में खत्म कर देगा, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपके सामने दोस्तों नौवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है पी तथा क्यू की कार्य क्षमता का अनुपात थ्री टू सेवन है। यदि दोनों मिलकर एक काम को इक्कीस दिनों में पूरा करे तो पी अकेले उस काम को कितना दिनों में पूरा करेगा? क्वेश्चन में दोस्तों आपको पी और क्यू की कार्य क्षमता का अनुपात पता है कितना है, थ्री टू सेवन है, तो यहाँ पर लिखना है थ्री टू सेवन, ठीक है। अगर पी रोज तीन काम करेगा तो ये रोज कितना काम करेगा, सेवन काम करेगा। इफिशियंसी का मतलब कार्य क्षमता, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप आगे देखिए, क्वेश्चन करा है दोनों मिलकर उस काम को कितना दिनों में कर देता है, इक्कीस दिनों में कर देता है। हम कह सकते हैं पी की काम करने की क्षमता एक दिन का कितना है, तीन है, और क्यू की काम करने की क्षमता एक दिन का कितना है, सेवन है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको प्लस कर देना है सेवन, मतलब पी और क्यू जब काम करेगा तो एक दिन में कितना काम कर देगा, दस काम कर देगा, ठीक है। एक दिन में दोनों कितना काम करता है, दस काम करता है, और इक्कीस दिन तक किया, तो यहाँ पर दोस्तों आपको इक्कीस से मल्टीप्लाई कर देना है। ये दोस्तों आपका क्या हो गया, कुल काम हो गया। हम कह सकते हैं कुल काम हमारे पास कितना, इतना है, ठीक है। इसी काम को आप बताना है दोस्तों पी कितना दिन में करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पी रोज कितना काम करता है, तीन काम करता है, और टोटल काम आपको पता है। अगर हम लोग कुल काम एक दिन के काम से डिवाइड करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कुल काम कितना दिन में होगा, ठीक है। और आपको यह पता है कि पी रोज कितना काम करता है, तीन काम करते हैं। यहाँ पर आपको तीन से डिवाइड कर देना है, ये आपका हो जाएगा तीन सत्तर इक्कीस यानी सेवन, सेवन को दस से मल्टीप्लाई कीजिए तो आपका आ जाएगा सात दिन सत्तर। हम कह सकते हैं पी पूरा काम कितना दिन में कर देगा, सत्तर दिन में कर देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सत्तर दिन, ठीक है। आपके सामने दसवां क्वेश्चन है, इसे देखिए। क्वेश्चन कर रहा है एक्स वाई से तिगुना शक्तिशाली है, यदि वाई किसी काम को तीस दिनों में पूरा करता है तो एक्स उस काम को कितने दिनों में करेगा। क्वेश्चन कर रहा है दोस्तों एक्स जो है ना वाई से क्या तिगुना शक्तिशाली है, मतलब आपको एफिशिएंसी पता है, ठीक है, कार्य करने की क्षमता। हम कह सकते हैं एक्स अगर रोज एक काम करता है तो वाई कितना काम करता है, तीन काम करता है, क्योंकि एक्स वाई से क्या तिगुना शक्तिशाली है। तो यहाँ पर दोस्तों अनुपात लगा देना, ठीक है। एक्स की कार्य करने की क्षमता एक दिन का क्या है, तीन है, और वाई की कार्य करने की क्षमता एक दिन का क्या है, वन है। आगे क्वेश्चन करा हुआ है किसी काम को तीस दिनों में पूरा करता है। यहाँ पर दोस्तों समय का बात हुआ है तो आपको समय का भी रेशियो निकालना होगा। जब दोस्तों इफिशियंसी आपको पता हो और टाइम निकालना हो तो आपको क्या करना है, इफिशियंसी का उल्टा कर देना है, ठीक है। तो आपको टाइम आ जाएगा तो आपका हो जाएगा वन इस टू थ्री के अनुपात में। यहाँ पर दोस्तों हम कह सकते हैं एक्स किसी काम को एक दिन में करता है तो वाई कितना दिन में करता है, तीन दिन में करता है। यहाँ पर आपको पता है कि अनुपात में किसी काम को वाई कितना दिनों में करता है, तीन दिनों में करता है, जबकि रियल में तीस दिनों में करता है। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों क्या होगा, आपस में बराबर होगा। यहाँ से दोस्तों एक अनुपात का वैल्यू आपका आ जाएगा दस। आप कह सकते हैं एक अनुपात का वैल्यू कितना है, दस है। क्वेश्चन करा है एक्स उस काम को कितना दिनों में करेगा। यहाँ पर दोस्तों एक्स देखिए कितना है, एक अनुपात में है और एक अनुपात का वैल्यू आपको पता है दस। आप कह सकते हैं एक्स कितना दिन में करेगा, दस दिन में करेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन बी सही हो जाएगा, दस दिन, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और यह आज की Time and Work का लास्ट क्वेश्चन था। अगर दोस्तों आप लोग को ये क्लास समझ में आया है तब दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और इस बेल आइकन को दबाइए, इससे हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। जब भी मैं क्लास अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।